उच्च शिक्षा पर अखिल भारतीय सर्वेक्षण रिपोर्ट या फिर All India Survey on Higher Education AISHE report आई है 2020-21 की और शिक्षा मंत्रालय द्वारा ये जारी की जाने वाली रिपोर्ट है। इस रिपोर्ट के महत्वपूर्ण आंकड़ों को डिस्कस कर लेते हैं। उच्च शिक्षा में नामांकन बढ़ करके 2020-21 में चार दशमलव एक चार करोड़ का हुआ था। पहली बार ऐसा हुआ था कि उच्च शिक्षा में जो इनरोलमेंट है, इसने चार करोड़ के आंकड़े को पार किया था, ठीक है। छात्राओं का नामांकन 2019-2020 में एक दशमलव आठ आठ करोड़ था, जबकि अब दो दशमलव शून्य एक करोड़ इस बार छात्राओं का नामांकन हुआ था उच्च शिक्षा या के कॉलेजेस में या उच्च शिक्षण संस्थानों में। वर्ष 2014-15 यानी कि लॉन्ग टर्म तुलना अगर करें तो 2014-15 की तुलना में 20-21 में अनुसूचित जाति के छात्रों के नामांकन में 28 प्रतिशत अनुसूचित जाति की छात्राओं के नामांकन में अड़तीस प्रतिशत की वृद्धि देखी गई थी इस रिपोर्ट में। 2014-2015 की तुलना में 2020-21 में अनुसूचित जाति के, अनुसूचित जनजाति के यानी एस के छात्रों के नामांकन में सैंतालीस प्रतिशत और अनुसूचित जनजाति के छात्रों में नामांकन में तिरसठ दशमलव चार प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है। अब आप पूछेंगे कि ये आंकड़े हमको लर्न करने हैं तो इसका उत्तर है नहीं। आपको ये जरूर याद रखना है कि ट्रेंड क्या है, एस टीज की जो नामांकन है वो इंक्रीज कर रहा है दर या फिर डिक्रीज कर रहा है, तो इंक्रीज कर रहा है। 2014-15 से अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी के छात्रों के नामांकन में बत्तीस प्रतिशत और अन्य पिछड़ा वर्ग की छात्राओं के नामांकन में उनतालीस प्रतिशत की वृद्धि हुई है। तो एससी हो या एसटी हो या ओबीसी, सभी के नामांकन का परसेंटेज बढ़ रहा है पिछले पाँच सालों में। 2014-15 से पूर्वोत्तर क्षेत्र में 2020-21 में छात्रों के नामांकन में उनतीस प्रतिशत और छात्राओं के नामांकन में चौंतीस प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है। सभी सामाजिक समूहों के लिए पिछले एक वर्ष की तुलना में सकल नामांकन अनुपात यानी कि ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो में सुधार हुआ है। 2019-2020 से 2020-21 में दूरस्थ शिक्षा के आ, में नामांकन में सात परसेंट इंक्रीज हुई है, यानी लोग डिस्टेंट एजुकेशन में भी खुद को इनरोल करा रहे हैं। 2019-2020 के क्रमागत रूप से 2020-21 में 70 विश्वविद्यालय और एक चौदह सौ तिरपन कॉलेज बढ़ गए हैं। एक वर्ष में इतने कॉलेज और इतने यूनिवर्सिटीज़ खुले हैं। 2017 में लैंगिक समानता सूचकांक G P I zero one था, 2020-21 में वन पॉइंट ज़ीरो फाइव हो गया है। जेंडर पैरिटी इंडेक्स ये इतना हो गया है चार सालों में। उसके बाद 2019-20 की तुलना में फैकल्टी शिक्षकों की कुल संख्या में इतनी बढ़ोतरी हुई है। तो ये कुल मिलाकर आंकड़े हैं। बाकी राज्यवार तथ्य देख लेते हैं एक बार। सर्वाधिक विश्वविद्यालय यानी कि हाईएस्ट नंबर ऑफ यूनिवर्सिटीज़ के मामले में टॉप पर राजस्थान है। इसमें कितनी कितनी है वो ब्रैकेट में दिया गया है, आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है। फिर सेकंड पर आता है उत्तर प्रदेश, थर्ड पर आता है गुजरात। फर्स्ट टू भी याद रख लेंगे तो इतना सफिशिएंट होगा। उच्चतम कॉलेज घनत्व वाले राज्य, तो एरिया वाइज सबसे ज़्यादा कॉलेज जहाँ पर है उसमें टॉप पर है, यानी कॉलेज डेंसिटी में टॉप पर है कर्नाटक, फिर तेलंगाना है, देन केरला है, फिर हिमाचल प्रदेश है। टॉप टू इसमें ध्यान रखिए, कर्नाटक तेलंगाना, इतना याद रखना काफ़ी होगा।
अधिकतम कॉलेजों की संख्या वाले शीर्ष आठ जिले देश में, वो बेंगलोर अर्बन ये फर्स्ट पर, सेकंड पर जयपुर, थर्ड पर हैदराबाद है। प्रयागराज का नंबर इसमें आता है फिफ्थ पर, ठीक है। और top eight district in terms of highest number of colleges बता दिया हमने। कॉलेजों की संख्या के मामले में शीर्ष आठ राज्य, कॉलेजों की एब्सोल्यूट संख्या के मामले में शीर्ष आठ राज्यों में टॉप पर उत्तर प्रदेश है, फिर महाराष्ट्र है, फिर कर्नाटक है। जबकि कॉलेज घनत्व के मामले में शीर्ष पर कौन है? वो कर्नाटक है, ठीक है। ये रेफरेंस ध्यान रखिएगा, कॉलेज घनत्व और कॉलेजों की संख्या। In terms of number of college first पर उत्तर प्रदेश, सेकंड पर महाराष्ट्र, देन कर्नाटक। सत्रह विश्वविद्यालय जिनमें से चौदह राज्य सरकार के अधीन है, तैंतीस सौ पिछहत्तर कॉलेज विशेष रूप से महिलाओं के लिए हैं, ये यहाँ पे आंकड़ा आया था। शिक्षार्थी नामांकन की संख्या के संदर्भ में उत्तर प्रदेश टॉप पर है, फिर महाराष्ट्र है, फिर तमिलनाडु। मतलब in terms of number of students enrolled इसमें उत्तर प्रदेश टॉप पर है। तो जाहिर सी बात है ये जनसंख्या से भी संबद्ध होता है, जिस स्टेट में जनसंख्या ज़्यादा होती है वहाँ पर इस तरीके के आंकड़े संख्या वाले अधिक ही निकलते हैं। तो आईसी रिपोर्ट में इतने आंकड़े ज़रूर आपको ध्यान रखने चाहिए।